Bray Wyatt return confirmed. तो Bray Wyatt का WWE return confirm हो चुका है। क्या कुछ पूरी स्टोरी है इसके बारे में वीडियो में हम बात करेंगे। Roman Reigns ने एक और रिकॉर्ड बना दिया है रिसेंटली, क्या है ये रिकॉर्ड इसके बारे में वीडियो में हम बात करेंगे। और भी अपडेट्स है तो वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करना, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। एक छोटा सा रिक्वेस्ट है भाई, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर देना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहली स्टोरी के बारे में बात करेंगे जो कि हम डब्ल्यू डब्ल्यू ई फैंस के लिए बहुत ही बड़ा गुड न्यूज है। तो पहले रूमर्स यही निकल के सामने आ रहे थे कि जो Bray Wyatt है उनका WWE return होने वाला है, लेकिन अब जो न्यूज निकल के सामने आ चुका है वो बिल्कुल कंफर्म करता है हमारे Bray Wyatt का WWE return. तो सीन रॉस सैप जो कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई का एक अच्छा खासा ट्रस्टेड सोर्स है, उसकी तरफ से रिपोर्ट निकल के सामने आता है कि जो Bray Wyatt है वो बहुत जल्द अपना WWE return करने वाले हैं, यानी कि बहुत ही ज्यादा जल्दी Bray Wyatt का WWE return होने वाला है। तो डब्ल्यू डब्ल्यू ई के जो फैंस है वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं क्लैश एट the castle के शो के लिए Bray Wyatt का WWE return. तो मैं आप लोगों को बता दूं Bray Wyatt का WWE return clash at the castle के शो से भी पहले हो सकता है, क्योंकि इस न्यूज का ये कहना है कि Bray Wyatt का WWE return जो है वो बहुत ही ज्यादा होने वाला है जल्दी। तो बहुत ही ज्यादा जल्दी का मतलब ये भी हो सकता है कि नेक्स्ट वीक के मंडे नाइट रॉ के एपिसोड में हो जाए रिटर्न, और हो भी सकता है क्लैश एट the castle के शो में हो जाए रिटर्न। लेकिन रिपोर्ट का ये कहना है कि बहुत जल्द Bray Wyatt का WWE return होने वाला है। तो क्या कहना है आप लोगों का इस गुड न्यूज के बारे में, अपना ओपिनियन कमेंट्स में देते रहना। अगली स्टोरी के बारे में बात करेंगे जो कि जुड़ी हुई है the current United States champion Bobby Lashley के एक पॉसिबल dream match के बारे में। तो Bobby Lashley रिसेंटली अपने एक dream match के बारे में बात करते हैं जो कि इस साल के सर्वाइवर सीरीज के शो में हमें देखने को मिल सकता है, जो कि है Bobby Lashley वर्सेस गुंथर का मैच। क्योंकि गुंथर इस वक्त डब्ल्यू डब्ल्यू ई में इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियन है और Bobby Lashley United States champion. तो Bobby Lashley अपने और गुंथर के इस dream match, इस पॉसिबल dream match के बारे में रिसेंटली बात करते हैं। तो Bobby Lashley कर, कहते हैं कि मैं गुंथर को बहुत ही ज्यादा पसंद करता हूं, मैं गुंथर को बहुत ही ज्यादा देखता रहता हूं, मैं इस चीज से लव करूंगा कि मैं और गुंथर एक फाइट करें, यानी कि मैं और गुंथर एक मैच लड़े, मैं इस चीज को बहुत ही ज्यादा पसंद करूंगा। और Bobby Lashley गुंथर के लिए वार्निंग भी दे, दे देते हैं। तो Bobby Lashley कहते हैं कि गुंथर सबको चॉप मारता है जिसकी वजह से पीपल्स को बहुत ही ज्यादा दर्द होता है, यानी कि जो सुपरस्टार्स को चॉप मारता है गुंथर उसकी वजह से सुपरस्टार्स को बहुत ही ज्यादा दर्द होता है। लेकिन अगर गुंथर मुझे चॉप मारेगा तो मुझे तो कुछ भी नहीं होने वाला है, लेकिन उसके खुद के हाथ को दर्द होने वाला है।
तो Bobby Lashley का ये कहना है कि गुंतर का जो चॉप होता है वो Bobby Lashley को कुछ भी नहीं कर सकता है। तो क्या कहना है आप लोगों का इसके बारे में? क्या आप लोगों को चाहिए गुंतर वर्सेस Bobby Lashley का dream match survivor series के शो में? अपना ओपिनियन कमेंट्स में देते रहना। अगली स्टोरी के बारे में बात करेंगे जो कि जुड़ी हुई है कल के फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन के एपिसोड के बारे में। तो कितने फैंस आने वाला है, कितना क्राउड आने वाला है कल के फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन के एपिसोड में? तो WWE ने कल के फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन के एपिसोड के लिए जो टिकट्स अवेलेबल किए हैं वो है 8,248 और जो बेचे गए टिकट्स है वो है 7,721 और जो अवेलेबल टिकट्स है वो है 527, यानी कि 8,000 में से 7,000 बिक चुके हैं, 500 के आसपास टिकट्स बाकी रह गए हैं। क्या कहना है आप लोगों का कल के फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन के एपिसोड के टिकट सेलिंग के बारे में? वैसे कल के फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन के एपिसोड के लिए WWE ने अनाउंस कर दिया है Roman Reigns and Drew McIntyre होने वाले हैं, तो टिकट सेलिंग अच्छा खासा हो रहा है। अब देखते हैं लास्ट मिनट में टिकट सेलिंग क्या 8000 के ऊपर जा पाता है या फिर नहीं। क्या कहना है आप लोगों का इसके बारे में? अगली स्टोरी के बारे में बात करेंगे जो कि आज की हमारी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी है और ये जुड़ी हुई है the tribal chief Roman Reigns के एक न्यू रिकॉर्ड के बारे में। तो जब से ट्राइबल चीफ बने हैं Roman Reigns तब से रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड बनाए जा रहे हैं। रिसेंटली एक और रिकॉर्ड बनाते हैं the tribal chief Roman Reigns. तो रोमन का जो रिकॉर्ड है वो है Roman Reigns बन चुके हैं मोस्ट सर्च्ड एक्टिव रेसलर 2022 के जुलाई के मंथ में, यानी कि जो जुलाई का मंथ है उसमें सबसे ज्यादा जो गूगल सर्चेज हुए हैं वो ट्राइबल चीफ Roman Reigns के हुए हैं। ऑल रेसलर्स यानी कि प्रोफेशनल रेसलिंग में जितने रेसलर्स हैं सबसे ज्यादा सर्चेज हुए हैं Roman Reigns के लिए। तो जो फर्स्ट नंबर है वो Roman Reigns का है और जो सेकंड नंबर पर आया है वो है हमारे बीस्टी बॉय ब्रॉक लेसनर, क्योंकि Roman Reigns के 100% है सर्चेज और ब्रॉक लेसनर के हैं 82% सर्चेज। उसके बाद आते हैं रे मिस्टीरियो, फिर रोंडा राउजी, फिर लिव मॉर्गन, उसी तरह फिर चले जाते हैं। लेकिन फर्स्ट पर है ट्राइबल चीफ और सेकंड पर है बीस्टी बॉय ब्रॉक लेसनर। तो क्या कहना है Roman Reigns के इस न्यू रिकॉर्ड के बारे में जिसने जिसे Roman Reigns ने जुलाई के मंथ में बनाया है? अपना ओपिनियन कमेंट्स में देते रहना। ये रहा आज की एक और अपडेट्स वीडियो। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।